दोस्तो आज के समय में ज्यादातर लोग आखों की समस्या को लेकर परिशान हैं। कई बच्चों को छोटी उम्र में ही चश्मा लग जाता है। पढ़ाई में आखों पर जूर पड़ता है और आखों की देखवाल ठीक से नहीं होती। जिसके कारण आख खराब होने लगती ह तो आपकी नजर बुड़ापे तक अच्छी रहेगी। आज मैं आज में आपको बताता हूँ कि आखों की रोशने को तेज कैसे करें। इसके लिए आपको चाहिए 100 ग्राम सोंप, 50 ग्राम बादाम, 100 ग्राम मिसरी, इन तीनों को मिक्स कर लें, फिर इसे ग्राइन कर बहुत ही फायदमद होता है। और सोंप में ऐसे न्यूट्रियन और ऐसे एंटी अक्षिजन पाई जाते हैं जो हमारे आखों के लिए बर्दान सावित होते हैं। दोस्तों अगर आपने हमारे यूटूब चैनल का अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो फ्लीज कर ल जास्ते में एक चम्मज मिठी लसी दही या जूच के साथ लेना है। इसका लगातार इस्तेमाल करने से आखों के रशनी तेज हो जाएगी और अगर आपकी आखों पर चश्मा भी लगा हुआ है तो उसका नम्मर भी देरे-देरे कम हो जाएगा। इसके अलावा अगर से उपाय भी बताता हूं जिसके करने से आखों को बहुत फायदा मिलेगा। सबसे पहले तो अपनी आखों को दिन में 4-5 बार तेजी से जबकाएं फिर बन करके तेजी से 3-4 बार खोलें ऐसा दिन में रोज करें। आखों का चश्मा उतारने के लिए गाजर का जूस बना से दुएं। जिससे की आखों में जमी धूल मिटी साप हो जाएं। सुभा उठकर रोज घूमने अवर्श जाएं। ताकि आप भी स्वस्तर हैं और आपकी आखें भी। चश्मा हटाने के लिए कपाल भाती, अनुलोम मिलोम, जलनेती, प्रयानाम सुभा उठकर रोज करे खाना खाना के साथ साथ सलात जरूर खाएं। क्यूंकि सलात आपके पूरे शलीर के साथ साथ आपकी आखों के रोशने को भी तेज करती है। दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही आशा करता हूँ आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा होगा अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और अपने दोस्तों और परिवार के सदस्यों के साथ शेयर जरूर करें और आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा क कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं फिर से मिन हुआ एक नए अगले वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार